कैसे हैं आप सभी मैं नेहा दमायास चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज की वीडियो में आपको वेला भीटा ब्रांट के और्गेनिक शैंपू के बारे में रिव्यू दूँगी बेल आइकन पर प्रेस कर दें जिससे जो भी हम वीडियो दालते हैं उनका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंसता रहे तो गैस अगर आप अपने बालों के जढ़ने से परिशान हैं बालों में डेंड्रफ है या फिर आपके बाल बहुत ज़्यादा फ्रेजी हैं बालों की वॉल्यूम बहुत ज़्यादा कम है तो गैस पूरी वीडियो को देखना न भूले क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपोटेंट होने वाली है तो गैस इससे पहले आपने वीडियो में देखा होगा हमने आपको वेला वीटा ब्रांट की प्रोडक्ट का रिव्यू किया था बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट बनाता है जिनके अंदर कोई भी हामफुल केमिकल नहीं होता जो आपके कोई नुकसान पहुंचाए तो बात कर लेते हैं शेंपू के बारे में कि आपके बालों को किस तरीके से फायदा देगा तो गैस अगर आप अपने बालों के जड़ने से परिशान है अगर आपके हेरफॉल बहुत ही ज़ादा हो रहा है या फिर बालों में देंडर्फ है तो देंडर्फ को दूर करने के लिए ये शेंपू आपके लिए बहुत ही जादा बैस्ट रहेगा क्योंकि इसके अंदर गैज एपल साइडर विनेगर है ब्लैक सीड ओनियन प्रेजेंट है कॉफी बीन्स है आप इसे गैज एक हरवल शेंपू भी मान सकते ह नेचरल इंग्रीडियंट है जो आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं पहुचाएंगे बलकि आपके हेयर फॉल को कंट्रोल करके आपके बालों को शायनी और मजबूत बनाने में मदद करता है और भी गैज इसके अंदर बहुत सारे इंग्रीडियंट है कॉफी बीन्स जो के आपके बालों को जड़ों से मजबूत बनाती है और बालों की ग्रोथ में मदद करती है और आपके बालों को एकदम स्मूध बनाने में मदद करता है नीम गैज आपके जो स्केल्प होती हो उसे कंडिशन करने में मदद करता है और आपके बालों को प्रमोट करता है उनकी growth में जो आपके frizzy hairs हैं उनने स्मूध बनाने में मदद करता है बालों से dandruff को reduce करने का काम करेगा इसके अंदर के ब्रिंगराज प्रेजन्ट है तो ब्रिंगराज आपके बालों को काला बनाता है soft, smooth, shiny बनाता है और आपके बालों को healthy बनाय रखने में मदद करता है अच्छा योगदान होता है जो आपके बालों में इच्छिंग होती है उसे भी दूर करने में मदद करती है almond oil गईस आपके बालों को मजबूत बनाने में मदद करेगा और hairs को damage होने से बचाने का काम करेगा इसके अंदर guys vitamin E present है black seed oil है जो नए बालों काने में मदद करता है इस जगे आपके बाल नहीं उग रहे हैं उस जगे आपके बाल उगना चालू हो जाएंगे और भी guys इसके अंदर बहुत सारी निरिडेंट हैं जिनके अलग अलग प्रकार के वर्क हैं आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छा guys ये शेंपू है जो के आपके बालों को protect करेगा और उन्हें जढ़ने से रोकने में मदद करेगा रेगुलर गईज अगर आप इसे चार वीक अगर आप रेगुलर ली इसको इस्तिमाल में लेते हैं तो आपके बाल वाकई में strong, shiny और healthy बने रहेंगे प्राइस के अगर आपन बात करें तो गईज इसका जो प्राइस है 225 ml की जो बोटा लाएगी वो आपको 250 रुपए में मिल जाएगी अफौरेवल है जाधा महावी नहीं है और आपके बालों को सुन्दर भी वनाएगा खुबसूरत चमदार भी बनाएगा बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है गाईज यह बहुत अच्छा शेम्पू है आपके बालो के लिए आपके बालो को एकदम प्रोटेक्ट करने में मदद करेगा प्राइज भी ज़्यादा महंगा भी नहीं है गाईज आप इसे ऑल्लाइन खरी सकते हैं मार्केट से पर्चेच कर सकते हैं जहां आपको गाईज अच्छा सस्ता डिसकाउंड मिले वहीं से आप इसे पर्चेच करे बहुत ही अच्छा है आपके बालो के लिए आपके बालो को हाइडरेट करेगा नौरिश करेगा और आपके जो हेर्स की जितनी भी प्रॉब्लम्स है उन्हें रिमूव करने में मदद करता है यूज करने का तरीका गाईज यह है आपको इसकी थोड़ा सा अमांट लेना है अपने बालो की जड़ों तक अपने जो फिंगर्स हैं उनसे अपने बालो में अच्छे से लगाना है लेकिन चार हफते तक गईस आपको इस शैंपू का इस्तिमाल करना है तभी आपको इससे अच्छा बेनिफेट मिलेगा अधर्वाइस नहीं मिलेगा आपको यही शैंप के साथ मिलकर बना हुआ है जो आपके बालो के हैर फॉल को कंट्रूल करने में मदद करता है तो इस शैंपू को लगाने के बाद आप इसे औरल का भी इस्तिमाल कर सते हैं नेक्स वीडियो में उसके बारे में भी अपन रव्यू करेंगे बहुत ही अच्छा है आपके बालो अच्छा शैंपू है यह आपके बालो के लिए जो के हैर फॉल को रोकता है काफी सारी प्रोग्लम्स को धूर करता है गाइस यह आपके हैर्स की तो इस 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 बेस्तिमाल जरूर करें तो गईस आज की वीडियो में बस आपको इतना ही मताना चाहूंगी अगर आपको हमार प्रोग्ण को alarm कंपीचर दूर होता रहे पिरका अगर आपको इस प्रोग्ण की रिगारिउंनं कोई भी जानकारी जाननी चाही 경ै तो आप कमेंड बॉक्स में में वह जाके कमेंड कर सकते हैं हम आपके लिए हमेशा एबलिबल रहेंगे आपकी सायता जरूर करेंगे सो गईस हमारी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद